नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का ये वीडियो है ससे सीजल के जनरल लोगनेस के कोश्चन जो 22 सब्सक्राइब को पुछे गए हैं तो इस वीडियो हम तीनों शिप्ट को कवर करेंगे स्टार्ट करते हैं फर्स शिप्ट के कोश्चन से जो मौनी शिप्ट है पहला क थर्ड कोश्चन की क्रिकट का वर्ड कप 2019 में का होने वाला है तो वह होने वाला है इंगलेंड के अंदर 2019 का प्रिकट का वर्ड कप क्या salinity है किता खारापन है समुन्दरी जल के अंदर तो 35,000 इसका अंसर है इसका अर्थ होता है कि कि जो जो सी वाटर है वो 3.5% salty है या यह कहेंगी एक लीटर के अंदर एक लीटर मतलब हजार एमल हो गया तो उसमें 35 ग्राम अपने को साइट मिलेगा एक लीटर पानी के अंदर इतना खारा है फिर बात करें तो लग लग वाटर की जैसे की पीपीटी में बात कर लेते हैं पार्ट पर थाउजंड तो बिल्कुल ही जो ब्राइन पूल होता है इसमें 50 प्लस 50 से उपर ही होता है और सी वाटर में 30 से 50 तकी रेंज है और फ्रेश स्वाटर में 0 से 5 परसेंट तक यह सलिनीटी होती है 0 से लेके 0.5 प्यूपीटी तक पर थाउजंड पार्ट ही है गोशन फॉर्थ एसेटिक एसेड रियक्ट विद बेकिंग पाउडर तो क्रियेट तो एसेटिक एसेड रियक्ट करता है बेकिंग पाउडर से तू यह गोल गुंबस की फोटो है बिजापुर करनाट का के अंदर है फिर कुशन था कि इनमें से कौन सा सार्क मेंबर नहीं है यह तो नहीं बता सबसे ऑप्शन वाइज तो सार्क है क्या सार्क की फुल फॉर्फॉर्म है कि साउट एशियन अस्याशन फॉर रिजिनल कॉपरे फॉर्फॉर्स है क्रील अक्यांतर है और से एक बेटर्फॉर्फॉण के स्पिस्स पर एक क्क्वेशन था फिर कूचा था वूर्फॉर्फॉर्म से और से उन्हीं परिंदर के लिए थी यह 1898 के अंदर भी है फिर एक कोशिन सेट्षा डिफीटेड लूम एट बैटल आफ चौसा एक अनौज तो शेड्षा ने किसको डिफीट किया था बैटल आफ चौसा एक गनोज नहीं वायू को डिफीट किया था तो शेड्षा सुरी के बारे में कुछ जो इंप 1540 से लेके 1556 तक इन्होंने नॉर्थ इंडिया के ऊपर रूल किया था यह पहले बंदे थे जिन्हें रूपईया या कोईन जो रूपए की कि जो करेंस यह वो रिलीज की थी और और इन्होंने पार्टली पुत्र का नाम टटना कर दिया था और फिमस थे कि यह जब सीयं का जबड़ा हातों से उखार देते थे और इन्होंने ग्रांड ट्रक रोड को एक्स्टेंट किया था चितगाओं से लेके काबूल तक चितगाओं है बांगलादेश के अंदर और काबूल तक जो अफगानिस्तान में है इनकी मुर्तियों होगे थी वो गन पाउडर के एक्सकोजिन के वज़े से जब वो कलिंग फोर्ट पे लड़ाई कर गए तो यह थोड़ा कुछ और है तरसे सूरी के बारे में ओलाय कि इन्होंने और भी इंपॉर्ट ईयासर जी से कि पोचल सिस्टम को इन्होंने रियोर्गनारईarme किया और ग्रांट के बारे में बताई दिया पिर हमायू के बारे में देख रहे हैं हमायू जो मुगल एंपर है उसके दूसरे बादशा थे पहले बादशा बाबर बाबर इनके पिताजी थे बाबर के बाद हमायू आये इनके जो पुत्र थे वो अशोग थे इस मराट अशोग जो महान मुगल एंपरर थे और शी है इस इंपोर्टेंट नहीं है इनको बरी कांग किया गया था वो हमयू के टॉम पर बरी किया गया था कि दिर्ली के अंदर है और इनका रिजिन्त था वह सुनि इस्लाम है पीर बात करें कि जो आरवी ही है आरवी किस लिस्ट में राथा है तो जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो यूनिन रिस्ट का सब्ज Wennوس किस्ट्रलाइजेशन इस दाग फिजिकल चेंज है एक कोशन बुक्स और उतर पे भी था और एक कोशन शामवपरसाद मुखर जी रूरल अर्बन मिशन पे भी था और दिमांड और प्राइज की दिमांड और प्राइज में देशन पूशा था कि वन कोशन फोम यून मैसेज फॉर पीस इस पे लिटरिट था चोला डेनेस्ट्री नॉन ब्रह्मन अगरिकल्चर क्या बोलते थे विलान वगी बोलते थे और सबसे ज़्याद एक्मोस्फेरिक क सबस्ट्रख केंश प्राइज केसा बाएज ञांगाज है जायरlast के इसोंड फैरन दोह जो क्यार जोडवल्र कंट्रंड होकें अगर माषव कि बात करें ही तो होकी में जारंल मार्ञ और और मेंस गाल कप लंड़न के अंदर वह उने वाला है फिर्ट्या की यह पुच्छा था कि लोक सभा की सीटे कितनी है उत्रा खंड में लोक सभा की सीटे 5 है राजे सभा की 3 है और और MLA की सीटें 70 है आर्खेटेक्चर ऑफ हमायू टॉक के अर्खेटेक्चर कौन थे मिराग मिर्जा यास थे यह हमायू के टॉक के आर्खेटेक्चर थे फिर पुचा की नूर जहां जो की वाइफ थी जांगीर इनका नाम बताओ जूर नूर जहां है तो यह थोड़ा नूर यहां के बारे में और नूर जाहां को महरू उन निशा या नूर जहां भी क्या जाता है उनकी जांगीर की लाइप में बहुत इंपोर्टन रोल प्ले किया यह वैसे वीडो थी एक रिबल शोर्डर जो शेर अफगान की यह सब इंपॉर्टेंट था कि आर्मी नेवी और एरफोस किस लिस्ट में आते हैं तो यूनिन लिस्ट में आते हैं वर्ल्ड की ओल्डेस लेडी जो अभी रिसेंट्ली डाइव हुई है को किस कंट्री को बिलॉंग करती है तो इसका अंसर इट लिए है बांगलादेश किसके साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता है तो option wise अगर 40 घंड है तो सही है वैसे फूल देख लिंते हैं बांगलादेश किसके साथ बॉंडरी शेयर करता है चुछ यहां पे देखो यह इंडिया कनक्षा में यह जो एडिया है बांगलादेश तो यह वाला एड प्रれた अव्य working भी इन्टियन ऐसेट करते हैं वह गया वेस्ट बंगाल कि वेस्ट असम याभण यह अवी लुक ज्हघों स्टेटक इस्टेश्वलय करने मनिपूल्स नागालेंड नागालेंड और अरुनाचलПрदेश बंगलादेश के साथ बोल्डी शेड नहीं करते हैं तो यह कुश्चन था कि फिर नेक्स्ट कुश्चन की तर हम मूँव होते हैं Continental Crust Contains Aluminium and Maximum Composition of Which Minerals Continental Crust के अंदर अपने को सिलिका मिलता है Aluminium और सिलिका मिलता है सबसे ज़्यादा तो अंसे इसको से लिका है एक कुश्चन था कि Railway Life Insurance Scheme से रिलेटेड भी जो कवर करती है इंश्चोरेंस दस लाख तक का ही 92 पैसे में ऐसा कुश्चन था Most prestigious award कौन सा है सबसे prestigious award है 72 तन और एक question था amendment required to change the name of state name of state के लिए कैसे amendments की है simple majority से अपन state की name change कर सकते हैं कुछ special majority नहीं चाही होती है सिर्फ creation और name change के लिए अपने वो simple majority ही चाही होती है constitution में which is the capital of Tomod dynasty दो Tomod dynasty की capital दिली है sorry if two product are formed then the changes अगर दो product बनते हैं तो उस change को बोलते हैं chemical change फिर question 13 था which is the capital of Tomod dynasty हो गया next question is who is inventor of electricity electricity का invention किसने किया था Benjamin Franklin Benjamin Franklin ये Benjamin Franklin US के president भी है और इनको first American week आया था ये पहले American president थे Benjamin Franklin और इनका जो जनमवा था बॉस्टन मैसिंच उनाइट स्टेट में इनके बारे में कि ये बहुत अच्छे विद्वान थे और फिर third shift की बात करते हैं कि third shift में कौन-कौन से question पूचे गे में शेर्शा सुरी डिफीटेड विज मुगल रूलर ट्वास तो शेर्शा सुरी ने किस मुगल एंपर को दोवार हरा है शेर्शा सुरी के बारे में अपन निटेल में अभी पढ़ाई है तो नहीं मायू को ही रहा है वस मा के वो ही question पूचा है मायू को यह रहा है oldest man who died was from which country वो सबसे बुटा आदमी था वो यंगे शेर्ट में पूच लिया कि वो इटली से था oldest man who इंडोनेशा था who discovers penicillin किस country discover की थी तो वो थी थे अलेक्सेंडर फ्लैमिंग में discover की थी इनको nobel prize भी मिला है this discovery के लिए तो 1945 का जो nobel prize था medicine और physiology के लिए वो अलेक्सेंडर फ्लैमिंग, Ernest Boris Chain, Sir Howard Walter Florey को दिया गया है तो इनको यह सिंग दूप से दिया गया है for the discovery of penicillin और इन्होंने जॉइंटली यह लिखी थी for the discovery of penicillin and its curative effect in various infectious diseases इसके लिए इनको nobel prize दिया गया है फिर एकोशन की after battle of plassi who made sultan of bengal after sirajuddin dhola battle of plassi के बाद किसको sultan बनाया गया था कि बंगाल का sirajuddin dhola के बाद में तो मीर जाफर को बनाया गया था क्योंकि उन्होंने उनको दोखा दिया था और मीर जाफर उसके story देखे लेते हैं कि battle of plassi थी वो लड़ी गयी थी जूम ते इस 1757 में इनके बीच में लड़ी थी British East India Company और नवाब ऑफ बंगाल के बीच में नवाब थे sirajuddin dhola जी और इनको दोखा दे दिया था इनके commander थे जो मीर जाफर ने क्योंकि वो अंग्रेजियों से मिल गया थे जो इस्ट इंडिया कंपनी थे उनके जो कर्णल थे Robert Clive उन्होंने उनको कहा कि तुम Sarajuddin dhola rado हम तुमें बंगाल का नवाब बना देंगे वो battle के बाद उनको मीर जाफर को नवाब बना दिया गया था तो इस लड़ाई के बाद battle of plastic लड़ाई के बाद ही इंडिया का जो बुद्ध था यह कहें बिटिश रूल जो establish हो गया था भारत के अंदर यह बहुत ही famous battle थी river going to meet ocean divides as a option नहीं बता name of shark secretary general shark secretary general है अभी अब्दुल एसान यह बांगलादेश के हैं ग्रामी अवार्ड 2016 given to which album 2016 का ग्रामी अवार्ड दिया गया था Taylor shift को lime water plus CO2 form तो lime water और CO2 form करते हैं calcium carbonate जिसका chemical formula CACO3 जो की tons lime water milk calcium carbonate form करते हैं highest number of world medal in olympics सबसे ज़्यादा gold medal के से जिते हैं olympics में तो वह American swimmer Michael Phillips Michael Phillips he is a very great man 18 से ज़्यादा इस तो पुराना data है Michael Phillips great swimmer इन्होंने सबसे ज़्यादा gold medal जीते वे हैं 2016 में भी इन्होंने 4 gold medal जीत लिए तो 22 टोटल उनके पास होने चाहिए gold medals पिर है कि मिशन अंदे दुनुस के बारे में पूछा था कि यह किससे लिटेड है इम्मुनाजेशन ऑफ अफ एक वैक्सीन है उसे लिटेड है इन्हों इन्हों में कौन-कौन से डिजेज को इम्मुन करती है तो यह करती है मीजल्स को, पोलियो को, पेरिट्यूसिस को, टिटनस को, टीवी को, डिप्थीरिया को, और हैप्टेट्रिस B को, तो यह सारे इस के लिए, साथ डिजिस के लिए, जो मिशिन इंदर दुनों से, मिनिस्ट्री ओफ एल्थ के द्वाय चला जाता है यह सारे, एक वेशन था, एक वेशन हो में इयर से लेटेट्ड भी था, और फिर गोल कुमेज का पूछा आ गया, पहले पूछा तक हाँ पे है, बीजापूर करनाट का बता दिया, बिल्द किस ने किया, तो किस सैंचुर्य में हुआ बिल्द, जो सतरवी सताफदी में होगा, इनमझ तो र dual नित री जो संचीर में तो जो से बिल्द करते हैं, किस से विलोंग करते हैं, ये इनमगाय कौशिन परे、 बीज ल विलोंग करते हैं, तो लिलोंग करते हैं, इनमें से य dependency और पटा कर सकते हैं, कह सो से विल्द, न्जी में पुछे पर पिता कर द में है if you like this video please do subscribe to this channel and do share with your friends thank you thank you very much